वर्तमान कोलकाता में एक चर्च है, चर्च सेंट जॉन्स। उसके यार्ड में, मतलब चर्च यार्ड में 4 दिसंबर 1717 ईस्वी को एक डॉक्टर साहब को दफन किया गया था। डॉक्टर साहब का नाम था विलियम हैमिल्टन। जहां उनको दफन किया गया था वहीं पर कब्र के ऊपर एक पत्थर लगा हुआ है। उस पत्थर पर कुछ लिखा हुआ है, मतलब शिलालेख है, वहां से कुछ जानकारी मिलती है। क्या कि इन्हीं डॉक्टर साहब ने मुगल बादशाह फर्रुख शियर, जो बहुत गंभीर पीड़ा में थे, बहुत ज्यादा परेशान थे, उनकी बीमारी का इलाज किया था। अब बीमारी क्या थी? बीमारी ऐसी कि बादशाह से ना तो बैठा जाए, ना खड़ा हुआ जाए, ना बादशाह से लेटा जाए। बादशाह बता भी नहीं पाए, बादशाह दिखा भी नहीं पाए किसी को। अब लेकिन अंग्रेजों ने बादशाह का वो फोड़ा तो काट दिया, बादशाह खुश हो गए, मुगैम्बो खुश हुआ, और बादशाह ने जो रियायतें दी, आगे चलकर अब अंग्रेज देश के लिए फोड़ा बन गए। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इंग्लिश East India Company कैसे भारत में आई, कैसे धीरे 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 सर्वे सर्वा बन गई, और मजाक मजाक में अपनी सारी बात कह दूंगा आपको फैक्ट्स के साथ में। इस वीडियो के समाप्त होते होते जितने भी फैक्ट्स हैं वो सारे आपकी टिप्स पर होंगे, बहुत अच्छे से आपको याद करवा दूंगा। दूसरा पार्ट है Modern Indian History का। पिछले पार्ट में मैंने पुर्तगालियों के आगमन के बारे में बताया था। विषय को आगे बढ़ाते हैं। बात है वर्ष 1717 ईस्वी की। मुगल शासक थे फर्रुख शियर, जो 1713 से और 1719 ईस्वी के दौरान मुगल शासक रहे थे। सैयद भाइयों की सहायता से ये मुगल बादशाह बने थे और फिर बाद में सैयद भाइयों ने इनको निपटा दिया था। East India Company भी आ चुकी थी, अपने पैर भी पसार चुकी थी। अब East India Company को और व्यापारिक रियायतें चाहिए थी, तो कोलकाता में East India Company का एक प्रतिनिधिमंडल मुगल शासक से मिलने के लिए वहां से जाने के लिए तैयार हुआ। कोलकाता से वो गए। एक तो जॉन शर्मन, शर्मन ने कहा कि ले आ रहे हो हैमिल्टन, आज चालनो है बेटा, बादशाह कन चालनो है। बोले क्यों साहब? अरे बोला आपा व्यापारी, हाँ East India Company व्यापारिक कंपनी है, आपा ने व्यापारिक रियायत चाहिए, तो बादशाह से मिलने के लिए जाएंगे तो बादशाह से कुछ रियायतें भी लेंगे, टैक्स वैक्स भी फ्री करा देंगे। बोला हाँ चलो चलो साहब चलो। अब दोनों ने बात करी, अरे बोले रुको तो, आपनी भाषा ना तो बादशाह समझे ना बादशाह की भाषा आपा समझा, तो फिर काई करा? बोले इन्हें ले लो साथ। ओ कौन? ओ है ख्वाजा सेहुर्द। मतलब एक आदमी को और पकड़ा इन्होंने। East India Company का जो प्रतिनिधि मंडल मुगल शासक फर्रुख शियर से मिलने के लिए जा रहा था, उसका अध्यक्ष था जॉन शर्मन डॉक्टर हैमिल्टन, जो अभी मैंने शुरुआत करी थी वीडियो में कि डॉक्टर साहब को दफन किया जा रहा था, वो डॉक्टर हैमिल्टन मतलब 1717 में जब डॉक्टर साहब की मृत्यु हुई थी उससे पहले की बात है, मरने के बाद तो कैसे जाएंगे। और साथ में इन्होंने पकड़ा ख्वाजा सेहुर्द को कि भाया तू ट्रांसलेट कर दीजिए, हम जो कहें वो बादशाह को बता देना, बादशाह जो कहे वो हमको समझा देना। अब ये गए बादशाह से मिलने के लिए, पहुंचे तीनों, बाहर सिक्योरिटी वाले खड़े थे, उनसे कहा, बोले साहब बादशाह मिलना है, मतलब बादशाह से मिलना है। बोले बादशाह आपसे नहीं मिल सकता। क्यों साहब? बादशाह के तकलीफ है। क्या तकलीफ है साहब? क्यों? प्रचार करना है। नहीं नहीं साहब, मैं तो यहीं पूछ लिया, बाका शुभ चिंता कहाँ, तो पूछ ली कहीं तकलीफ है। बोले बादशाह के ऐसी जगह तकलीफ है, फिस्टूला हो रखा है। बोले फिस्टूला कहीं, अब थे देख लीजिए, सर्च कर लीजिए फिस्टूला कहाँ है। तो सिक्योरिटी गार्ड ने इनको सरल भाषा में समझाया, भाया जी के होवे बी की पीड़ा बोई जाने। यहां समझ लो, बादशाह से ना तो लेटा जाए, ना खड़ा हुआ जाए, ना बैठा जाए, और बादशाह बता भी नहीं पाए, दिखा भी नहीं पाए। अरे बोले साहब डॉक्टर है हमारे साथ में। बोले किस चीज का डॉक्टर है? बोले डॉक्टर है उसी चीज का, ये सही कर देगा बादशाह को। बोले जाओ जाओ, तो बादशाह तो बहुत परेशान है, बादशाह को इलाज करो। अभी बादशाह के पास में गए, बोले बादशाह राम राम, और ये गिफ्ट विफ्ट है आपके लिए, और ये डॉक्टर साहब है, ये इलाज कर देंगे आपका। बोले देख भाई डॉक्टर, के तो फोड़ो कटेलो के तेरी गर्दन। बोले नहीं नहीं साहब चिंता मत करो, मैं फोड़ा ही काट दूंगा, मैं एक्सपर्ट हूं फोड़ा काटने में। अब डॉक्टर साहब जब इलाज करने लगे फिस्टुला का, तो जॉन शर्मन बोला, बोले साहब मैं तो शर्म आवे, मैं तो बाहर जाऊं। बोले जा तू जा। ख्वाजा सेहुर्द बोला, बोले साहब मेरे तो खाजवाज हो जाए, यहाँ की चीज देखे हूं। बोले तू भी बाहर जा। तो नाम याद हो गए होंगे, एक को शर्मन शर्म आती है, एक के खाज हो जाती है। ख्वाजा सेहुर्द जो ट्रांसलेटर था, द्विभाषिया था, भाषा दोनों को समझाता एक दूसरे की, आर्मेनिया का था। डॉक्टर साहब ने इलाज कर दिया, बादशाह राजी। और अब बोले क्या किया तूने ये? बोले साहब इलाज कर दिया। और अब बोले बहुत बढ़िया, मैं तो खुश हो गया, मुगेम्बो खुश हुआ, बता कहीं चाहिए तने? बोले साहब मैं तो व्यापारिक कंपनी हाँ। अब जॉन शर्मन आ गया अंदर, वो ट्रांसलेटर भी आ गया, सारी बात समझाई। बोले East India Company के प्रतिनिधि मंडल के रूप में आए साहब, बादशाह हमको थोड़ी रियायतें चाहिए। अरे बोले ले लो जो चाहिए, आपने मेरा फोड़ा काटा है, मैं भी आपके जो कोई फोड़े वोड़े होंगे सब काटूंगा, बताओ क्या चाहिए। बोले साहब बंगाल में व्यापार करना है, छूट वूट मिल जाए तो तीन हजार रुपए दे देना, बंगाल में व्यापार करो। और बोलो, बोले साहब सूरत बंदरगाह को काम में लेना है, वैसे तो पुर्तगालियों का दबदबा रहता था उधर, ब्लू वाटर पॉलिसी। बोले वो उधर सूरत वाला बंदरगाह काम में लेना है। बोले दस हजार रुपए दे देना, उसको भी काम में लो। बोले साहब सूरत की रेट ज्यादा और बंगाल की रेट कम।
बोले सूरत की तरफ से भेजते हो तुम्हारे जहाज वाज, उधर वाला रूट ज्यादा काम में आता है भैया, जैसी चीज वैसो दाम। बोले हाँ ठीक है साहब ठीक है। तो तीन हजार में बंगाल, दस हजार में सूरत। बोले और? बोले साहब कलकत्ता में भी हमने अपना एक फोर्ट वोर्ट बना रखा है। बोले फोर्ट भी बना लियो। बोले साहब फैक्ट्री है, फैक्ट्री के चारों तरफ दीवार कर रखी है, उसको ही फोर्ट बोलते हैं हम। बोले अच्छा अच्छा। बोले तो आसपास में और जमीन खरीदने की परमिशन मिल जाती तो खरीद लो, बठे भी जमीन खरीद लो। और बोलो कहीं चाहिए? बोले साहब एक टकसाल लगाइए, कट है बॉम्बे में। बोले बठे सिक्का इक्का ढालबा को काम करियो है, तो थाकी परमिशन मिल जाए तो मारा भी सिक्का चल जावे। अब बादशाह ने कहा बोला बेटा हो तो ते तेज, सिक्का ही चला वो चाहो। बोले चलो ठीक है, अब थे फोड़ो ही काट दियो तो वो भी ले लो। तो 1717 ईस्वी में मुगल शासक फर्रुख शियर से East India Company का जो प्रतिनिधिमंडल मिलने के लिए गया था, उसमें अध्यक्ष जो था जॉन शर्मन, इसके अलावा डॉक्टर विलियम हैमिल्टन, एक ट्रांसलेटर ख्वाजा सेहुर्द जो अर्मेनिया का था। फर्रुख शियर ने इनको रियायतें दी, 3000 में बंगाल, 10,000 में सूरत, कलकत्ता के आसपास की जमीन खरीद लो, बॉम्बे टकसाल के सिक्के भी चल जाएंगे। अब जी का सिक्का ही चाल गा तो बीकी तो बल्ले बल्ले होगी भाई। बोलते हैं ना आजकल तो भाई अभी का सिक्का चाल रहे हैं, मतलब सिक्के चल गए अंग्रेजों के बॉम्बे टकसाल के। तो एक इतिहासकार हुए हैं ओर्म्स, ओम आप अपना वाला ओम कौन बीमा आर आवे, ओर्म्स। ओर्म्स ने यह कहा है कि ये अंग्रेजों का मैग्ना कार्टा है, मतलब एक अधिकार पत्र हो गया। क्या है ये मैग्ना कार्टा शब्द कहां से आया? 1215 ईस्वी में ब्रिटेन के राजा थे जॉन, उन्होंने अपने नागरिकों को अधिकार दिए थे। ये कागज है, इस कागज में मैंने तुम्हारे अधिकार लिख दिए, ये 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 तुम्हारे अधिकार है, और उसको कागज को नाम दिया गया था मैग्ना कार्टा। जैसे अपना संविधान है, अपने संविधान का भाग 3 अपने को फंडामेंटल राइट्स देता है, मौलिक अधिकार, अनुच्छेद 12 से लेकर और अनुच्छेद 35 तक। तो ये अपने संविधान का क्या है, मैग्ना कार्टा, अपने को अधिकार देता है। तो मैग्ना कार्टा मतलब अधिकार पत्र। तो अंग्रेजों को इतना मिल गया यहां पर फर्रुख शियर के द्वारा कि इतिहासकार ओम्स ने यह कहा कि ये अंग्रेजों के लिए मैग्ना कार्टा है। बहुत सारे फैक्ट्स यहां से क्लियर हुए, मजाक मजाक में याद भी हो गए होंगे। मजाक मजाक में कोई बात किसी को अगर बुरी भी लग जाए तो इग्नोर कर देना, केवल आपको याद कराने के लिए मैंने ऐसा कहा है। हालांकि जो बीमारी वगैरह है वो वो मैं जैसा है मैं वैसा ही बता रहा हूं, जो जिस रूप में है मैं उसी रूप में बता रहा हूं। कुछ चीजें थोड़ी सी इंटरेस्टिंग करने के लिए मैं बीच में राजस्थानी भाषा डाल देता हूं, वो चीजें आपको याद हो जाएगी। अब 1717 ईस्वी में अंग्रेज यहां तक तो आ गए, लेकिन भारत में आने से पहले इन्होंने East India Company बनाई थी। अब शुरुआत में कब बनाई, कौन आया, कैसे आए, कहां कहां, कौन सा एरिया इन्होंने जीता, चेन्नई मतलब मद्रास, मुंबई मतलब बॉम्बे, फिर कलिकाता मतलब कोलकाता, वहां पर अपनी फैक्ट्री लगा ली, फोर्ट बना लिए। तो यहां तक 1717 तक पहुंचे कैसे?
तो बात है 1599 ईस्वी की। पहला अंग्रेज व्यापारी जो भारत आया, मिडन हॉल। पुर्तगालियों में कौन आया था वो तो पिछले वीडियो में चर्चा हो चुकी। अभी 1599 में कौन आया? मिडन हॉल, अंग्रेज, पहला अंग्रेज। डच भी आए थे। डच की मैं बात करूंगा अंग्रेजों के साथ में लिंक करते हुए इसी वीडियो में। दो चीजें हो जाएंगी इस वीडियो में, अंग्रेज और डच। पहले नंबर पर पुर्तगाली आए थे, दूसरे नंबर पर डच आए थे और तीसरे नंबर पर अंग्रेज आए थे। तो अभी जो कह रहा हूं उस पर फोकस रखो। 1599 पहला अंग्रेज व्यापारी मिडन हॉल भारत में आया। भारत में देखा, अरे यार अठे तो लूट माच रही, पुर्तगाली लूट रहे हैं भारत ने। बोले डच भी आ गया, डच को एक व्यापारी आ गयो, कार्लेनियस डे हस्तमान, शक्तिमान मत करना, हस्तमान। बोले यार अठे तो आनो ही पड़सी, बहुत पीसो है भारत में। मिडन हॉल गया। बात 31 दिसंबर 1600 ईस्वी की, नए साल का जश्न मनाया जा रहा है। कहां पर? ब्रिटेन में। 31 दिसंबर 1600 ईस्वी, नए साल का जश्न मना रहे हैं। अंग्रेज बैठे हैं, दारू पी रहे हैं, कांच से कांच टकरा रहे हैं, मतलब कांच की गिलास टकरा रहे हैं। मिडन हॉल बोला, अरे बावड़ो अठे काई करो थे दारू पीर, बठे देखो भारत में लूटनो है तो भारत ने लूटो चाल, घणो ही पीसो है बठे। बोला काई करा, कंपनी बनाओ एक, सब पहली तो सबसे पहले तो एक कंपनी बनाओ। तो कंपनी बनाई गई, East India Company. अब जितने भी ये देश आते थे, जैसे पुर्तगाली आए, डच आए, अंग्रेज आए, फिर डेनमार्क, डेनिश, फ्रांसीसी, स्वीडिश, East India Company के नाम से होते थे, क्योंकि भारत जो है इधर इंडस नदी थी, उसी के कारण इसको ईस्ट में था, ईस्ट इंडिया इसको बोला जाता था। तो East India Company इनकी होती थी। अब अंग्रेजों ने ज्यादा राज किया तो थोड़ा सा आप ध्यान रखना, East India Company का इनका जो बड़ा नाम था वो था governor and company of merchants of London trading into East Indies. मुझे पता है आपको याद नहीं हुआ होगा, मैं याद कराता हूं। कंपनी है साहब कौन सी? गवर्नर एंड कंपनी। जैसे होता है ना कई दुकानों पे देखते हो, Suresh and company, Ramesh and company, Mahesh and company, तो ये कौन सी हो गई? गवर्नर एंड कंपनी। किसकी? ऑफ मर्चेंट्स, मर्चेंट्स की। कहां के मर्चेंट्स? लंदन के, तो ऑफ लंदन। और व्यापार कहां करना है, ट्रेडिंग कहां करनी है? इंडीज में, तो ट्रेडिंग इनटू ईस्ट इंडीज। तो governor and company of merchants of London trading into East Indies, या इसी को कहा गया मर्चेंट्स एडवेंचर्स, या इसी को अनऑफिशियली इसको बोला गया जोन्स कंपनी। क्लियर? कंपनी बन गई। बोले लो चलो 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 खड़ा हो रहे, दारू तो बाद में पी लिया, पहले व्यापार करना बैठे चलो। अरे बोले वहां पर जाओगे, एक पुर्तगाली बैठे हुए हैं, डच बैठे हुए हैं, और भी देश के लोग आएंगे, अपने भी देश के लोग आएंगे। अरे बाहर वालों से तो लड़ लेंगे, पुर्तगालियों से लड़ लेंगे, डच से लड़ लेंगे, फ्रांसीसियों से लड़ लेंगे, जब बाद में फ्रांसीसी आएंगे, जो भी आएगा। अपने लोगों से कैसे लड़ोगे?
बोले मतलब? बोले ऐसा जुगाड़ करके जाओ कि अपने देश से भारत में सिर्फ अपन ही व्यापार करें और दूसरा यहां पर कोई नहीं आए। बोले ऐसे कैसे करेंगे यार अपन, महारानी के पास चलो, महारानी से एक आज्ञा पत्र ले लो और महारानी लिख के दे दे कि थे ही जाओ, थे ही करो व्यापार, ब्रिटेन से कोई दूसरा नहीं आएगा। तो बोले हाँ यार बात तो ठीक है। अभी महारानी के सामने गए, महारानी राम राम, हाँ राम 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 राम, कहीं बात है? बोले वो इंडिया में और इंडोनेशिया में बैठे व्यापार करना है। किन चीज को व्यापार करना है? बोले नमक, चाय पत्ती, नील, इसके अलावा कॉटन, सिल्क, अफीम कर लें, ये व्यापार कर लें और कहीं है। तो बोले कर लो फिर, मैं कहीं करूं? बोले आप आज्ञा पत्र दो। और तो कर लो भी, मैं कहीं आज्ञा पत्र नहीं, आज्ञा पत्र ये लिख के दे दो कि ब्रिटेन से हमारे अलावा और कोई दूसरा नहीं जाएगा। बोले ये परमिशन तुमको कैसे दे दूं भाई, तुम कमाने जाओगे तो दूसरे को भी तो अधिकार है, वो भी जा सकता है कमाने के लिए। बोले नहीं नहीं महारानी, हम शुरू में एक बार जाएं, थोड़ा सा कमा लें, एक बार स्टेब्लिश हो जाए वहां पर, और हमारी तरक्की में देश की भी तरक्की है, थोड़े दिन हमको कमा लेना तो फिर दूसरा आके कमा लेगा। बोले चलो चलो मैं समझ गई, था कि चालाकी समझ गई, पर कोई बात को नहीं। महारानी ने इनको पंद्रह साल के लिए वो आज्ञा पत्र दे दिया, चार्टर, कि मैं पंद्रह साल की आज्ञा देती हूं, पंद्रह साल तक तुम्हारी मोनोपोली रहेगी, लेकिन बाद में उसको बीस बीस साल के लिए बढ़ाते गए। तो शुरू में इनको जो आज्ञा मिली थी वो कितने साल के लिए मिली थी? पंद्रह साल के लिए। बाद में फिर रिन्यू, मतलब लाइसेंस रिन्यू कराते गए, बीस साल, बीस साल, बीस साल, बीस साल, बीस साल, बीस साल। इतनी बात क्लियर है। ये कंपनी बन गई East India Company, इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी, governor and company of merchants of London trading into East Indies, या इसके अलावा मर्चेंट्स एडवेंचर्स या जॉन्स कंपनी। पहली जो इस कंपनी की यात्रा हुई थी वो भारत की तरफ नहीं हुई थी, वो हुई थी इंडोनेशिया की तरफ। इंडोनेशिया में वहां पर जाकर इन्होंने बेंटम पर, जो जावा द्वीप है, वहां पर अपनी पहली फैक्ट्री इन्होंने डाली थी। मलक्का जलडमरू मध्य संधि आती है इंडोनेशिया और मलेशिया के जो बीच में आती है, वो पूरा मसाले वाला क्षेत्र है, मसाला चाहिए था, पुर्तगाली भी तो मसाला ढूंढते ढूंढते आए थे, तो मसाला चाहिए था। लेकिन वहां जाकर जब इन्होंने देखा, बोले यहां दाल गलेगी नहीं यार, कहां चलें, इंडिया की तरफ चलो। फिर ये भारत में आए। <clears throat> भारत में सोलह सौ आठ ईस्वी में हॉकिंस वो भारत में आया और उस समय के जो मुगल शासक थे जहांगीर, जहांगीर से जाकर मिला। तो हॉकिंस आया, तो हॉकिंस के आने से पहले हम वापस ब्रिटेन चलते हैं। ये जो East India Company के जो अधिकारी थे, थोड़ा सा और ध्यान रखना, ये जो East India Company उन्होंने बनाई थी प्राइवेट कंपनी थी। जैसे आपने मान लो रिलायंस कंपनी है, जाकर अमेरिका में राज करने लग जाए, खुद की अपनी सेना बना ले, खुद के सारे अधिकारी कर लें, प्रशासन पर भी इनका नियंत्रण, तो ऐसे ये प्राइवेट कंपनी थी।
शेयर होल्डर्स थे इसमें 217 शेयर थे। कितने? 217, 217 शेयर। और शेयर किस किस के थे? जो पैसे वाले हैं, कुलीन हैं, अमीर आदमी हैं। जैसे मान लो अगर आप, हो सकता है उस जन्म में ब्रिटेन में रहे हो, पैसे वाले हो, हो सकता है कि आपका भी कोई एक आधा शेयर हो, तो 217 इसके शेयर थे। तो कंपनी के लोग जो इसके कुछ अधिकारी थे, बात कब की कर रहा हूं मैं, 1608 ईस्वी में जब हॉकिंस आया भारत में कि साहब कंपनी को कुछ छूट मिल जाए जहांगीर से मिलने के लिए, तो उससे ठीक पहले की बात कर रहा हूं। तो कंपनी के अधिकारी मिले और किससे मिले? वहां के राजा से। वहां का राजा इस समय कौन? James first. James first से यह कहा, बोले साहब वहां का एक शासक है अकबर, अकबर के नाम से एक लेटर लिख दो जो आपके नाम लेके हम वहां जाके मिल लें। भाई हम जाएंगे तो दाढ़ी निकलेगी, वो पूछेगा बोले थे कौन, तो आपके नाम से मिल तो लेंगे। बोले साहब ब्रिटेन के राजा ने भेजा आपसे मिलने के लिए, तो आपकी सिफारिश हो जाएगी, रेफरेंस हो जाएगा। बोले ठीक है तो मैं लिख देता हूँ, लिख दूँ एक लेटर, ले जाओ इन लेटर ने ले जाओ और इन्हें हॉकिंस ने भेज दूं। तो हॉकिंस को भेजा था। हॉकिंस फारसी भाषा जानता था। फारसी भाषा का फायदा यह कि जहांगीर भी फारसी भाषा जानता था। अब लेकिन देखो समझना, जेम्स ने जो लेटर लिखा था ना वो अकबर के नाम लिखा था। अकबर की हम जानते हैं मृत्यु हो गई थी 1605 ईस्वी में। तो हॉकिंस मिलने के लिए जब आया था तो उस समय जो बादशाह था वो जहांगीर था। वो लेटर जो लाया था वो तो अकबर के नाम का लाया था, लेकिन मिलने किसके दरबार में गया? जहांगीर के दरबार में गया। क्लियर है? हॉकिंस आया 1608 ईस्वी में आया, सूरत में आया। जिस जहाज से आया उस जहाज का नाम था हेक्टर। किस जहाज से? हेक्टर। आगे जाकर मिला आगरा में। किससे मिला? मुगल शासक जहांगीर से। लेटर किसके नाम का लाया था? अकबर के नाम का। बादशाह कौन था इस समय? जहांगीर। जहांगीर से जाकर मिला, गिफ्ट विफ्ट भी दिए, फारसी भाषा में बात भी करी। जहांगीर भी राजी, बोले यार गोरा आदमी है, फारसी भाषा भी बोल रहा है, गिफ्ट विफ्ट भी लेकर आता है, दारू वारू भी पी लेता है, जहांगीर भी लिया करता था, ये भी ले लेता है, तो दोनों की अच्छी बनी। लेकिन जहांगीर ने उसको व्यापारिक रियायतें नहीं दी, परमिशंस नहीं दी। शुरू में परमिशन मिली, 1608 ईस्वी में सूरत में फैक्ट्री भी लगी। उसका जो संस्थापक था वो था जॉन मिडल्टन। तो सूरत में फैक्ट्री लगी अंग्रेजों की पहली 1608 में लगी, जॉन मिडल्टन उसका संस्थापक था। लेकिन यह परमिशन रद्द कर दी गई थी, <clears throat> इनका व्यापार ही नहीं हो पाया था, क्योंकि वहां के जो स्थानीय व्यापारी थे सूरत के, उन्होंने विरोध किया। और विरोध करने के लिए किसने उकसाया? पुर्तगालियों ने। पुर्तगाली पहले से स्टैब्लिश हो गए थे इनसे पहले, और पुर्तगाली जब भारत में आए थे तो उनका विरोध किसने किया था? अरबों ने।
तो जो आता गया एक दूसरे का विरोध करता गया। तो पुर्तगालियों ने भड़काया, बोले बदमाश आदमी है, खराब आदमी है, विश्वास को नहीं करना आप है। तो सूरत के व्यापारियों ने विरोध किया और इनको परमिशन वहां पर जो सूरत में फैक्ट्री लगी थी वो बंद करनी पड़ी, वहां पे काम नहीं चला। तो ध्यान क्या रखना है, पहली फैक्ट्री सूरत, संस्थापक जॉन मिडल्टन, लेकिन असफल, विरोध हुआ सूरत के व्यापारियों द्वारा। किन्होंने भड़काया, मतलब कंधे पे बंदूक किसने रखी, पुर्तगालियों ने रखी। तो ज्यादा कुछ इसको मिला नहीं, लेकिन दोस्ती इसकी अच्छी हो गई थी जहांगीर से, पटने लग गई थी। 400 का मनसबदार भी इसको बनाया था। मनसबदार हम जानते हैं ना, एक सैनिक रैंक होती थी, किसी को 5000 की मनसबदारी, किसी को 7000 की मनसबदारी। तो ज्यादा कुछ मिला नहीं, तो इसीलिए इन्होंने अपनी पहली जो फैक्ट्री लगाई थी जहां से काम शुरू हो सका, समझना दोनों बातों को, पहली फैक्ट्री सूरत में लेकिन काम शुरू नहीं हो सका। पहली फैक्ट्री जहां से काम शुरू हुआ वो थी मसूलीपट्टनम 1611, आंध्र प्रदेश में। मछलीपट्टनम भी उसको कहा जाता है, आंध्र प्रदेश का जिला है कृष्णा, वहां पर यह आता है। और ईरान की एक कला है कलमकारी, हैंड ब्लॉक प्रिंटिंग, उसके लिए ये फेमस है। कलमकारी कला ईरान की है मूलतः, उसके लिए फेमस है मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम, आंध्र प्रदेश, जिला कृष्णा। तो दो सवाल बनेंगे कि पहली फैक्ट्री सूरत, पहली फैक्ट्री जहां से काम शुरू हुआ मछलीपट्टनम, या दूसरी फैक्ट्री कहां पर लगी, तो दूसरी फैक्ट्री कहां पर लगी, मसूलीपट्टनम या मछलीपट्टनम में। हॉकिंस कब से कब तक रहा, 1608 से और 1611 ईस्वी तक रहा। वापस चला गया, बोले साहब बहुत कल्डो आदमी, बात कौन बने, दूसरा आदमी भेजो। दूसरा आदमी भेजा गया और वो भेजा sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe यहां पर आया। सर टॉमस रो समझदार था। सर टॉमस रो पहले गया खुर्रम के पास में, जहांगीर का बेटा जो आगे चलकर शाहजहां के नाम से बादशाह बना था। खुर्रम से मिला, भेंट वेंट दी, गुजरात में मिला था। बोले ए लो सामान है, गिफ्ट विफ्ट है। बोले थोड़ी दे दो यार परमिशन, मैं भी टाबर पाल लिया एक आधा। बोले ठीक है, एक काम कर, परमिशन तो पापा ही देवला, मतलब जहांगीर बादशाह ही देवलो परमिशन तो, पर कोई नहीं हो लेटर ले जा, मेरा साइन दिखा दीजिए। तो सर टॉमस रो जहांगीर से मिलने के लिए गया अजमेर। हॉकिंस कहां मिला, आगरा में मिला था। टॉमस रो पहुंचा अजमेर। अजमेर में 10 जनवरी 1616 ईस्वी में जहांगीर के दरबार में उपस्थित हुआ। अजमेर में एक दुर्ग है जिसको अकबर दुर्ग कहते हैं, उसी को दौलत खाना कहते हैं, उसी को मैगजीन दुर्ग कहते हैं। 1570 में अकबर ने बनाया था, अकबर दुर्ग कहते हैं। खजाना रहता था मुगलों का, दौलत खाना भी कहते हैं। अंग्रेजों का भी इस पर बाद में अधिकार था, अंग्रेज सर्वे सर्वा हो गए थे, तो यहां पर अंग्रेजों का गोला बारूद रहता था, तो इसीलिए इसको मैगजीन दुर्ग भी कहते हैं। यहीं पर हल्दी घाटी के युद्ध से पहले मुगल शासक अकबर और आमेर के राजकुमार मानसिंह ने हल्दी घाटी के युद्ध की योजना बनाई थी इसी फोर्ट में, दौलत खाना में। वर्तमान में म्यूजियम है, मैं जाकर आया हूं, कभी अजमेर जाओ तो जाकर घूमना।
तो यहीं पर 10 जनवरी 1616 ईस्वी को सर थॉमस रो जहांगीर के दरबार में उपस्थित हुआ और हाय हेलो करी, बोले हो लेटर भी है देखो, खुर्रम का साइन भी यहीं पे। बोले ठीक है परमिशन चाहिए, मन है थे हो है तो बहुत शाना, पर कोई बात नहीं, करो व्यापार करो, थे व्यापार करो था। तो सर थॉमस रो पहला ऐसा अंग्रेज अधिकारी था जिसको मुगल शासक से परमिशन मिल गई थी कि आप व्यापार कर लो। क्लियर। सर थॉमस रहा 1615 1616 ईस्वी। इससे पहले इन्होंने अपना भाग्य आजमाना शुरू कर ही दिया था और उन क्षेत्रों में जहां पर सीधे मुगलों का अधिकार नहीं था वहां कोशिश ये कर ही रहे थे। मसूलीपट्टनम मैंने बताई दिया आपको 1611 ईस्वी। अब आगे चलकर 1632 ईस्वी में इन्होंने गोलकुंडा का जो सुल्तान था, सुल्तान कुतुब शाह, उसको चूर्ण चटाया। अब पता नहीं उसमें क्या मिलाया क्या चटाया। 1632 ईस्वी गोलकुंडा, वहां के सुल्तान को चूर्ण चटाया, गोली खिलाई, क्या बोतल में उतारा, और सुल्तान ने कहा करो खुल के व्यापार करो। कहां पर? गोलकुंडा में। पोर्ट का इस्तेमाल भी तुम करो, मेरे को साल के 500 पैगोड़ा दे देना। सिक्कों को कहा जाता था पैगोड़ा। तो मात्र 500 पैगोड़ा में गोलकुंडा के सुल्तान ने इनको ट्रेड करने की छूट दे दी, टैक्स फ्री करो, और उसको कहा गया था सुनहरा फरमान। सुनहरा फरमान मिल गया। अगले ही साल 1632 के अगले साल 1633 में एक और फैक्ट्री डाली। ये फैक्ट्री डाली हरिहर में। हरिहर जो वर्तमान में आता है ओडिशा में। अब अंग्रेज लग रहे हैं, प्रयास कर रहे हैं, बाकी भी लग ही रहे थे, पुर्तगाली भी थे, डच भी थे। 1633 में जब इन्होंने फैक्ट्री डाल ली हरिहर ओडिशा में, तो इसके छह साल बाद सोलह ईस्वी में उड़ती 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 एक खबर आई इनके कानों में। खबर यह थी एक गांव बिक रहा है, और वो गांव चेन्नई, जिसको इन्होंने कर दिया था मद्रास, और जिसको आज हम जानते हैं चेन्नई के नाम से। तो खबर आई साहब एक गांव है चेन्नई, वो बिक रहा है, और वहां पर अपन उस गांव को खरीद के वहां अपनी फैक्ट्री डाल सकते हैं। बोले चलो चलो चलो, जेब में रुपया डालो, और इन्होंने उस गांव को खरीद लिया चेन्नई। चेन्नई इनसे बोला नहीं जाता था, तो इन्होंने नाम बदला, बोले इनको नाम आज शू मद्रास। उसका नाम क्या कर दिया? मद्रास। फैक्ट्री डाली वहां पर, मतलब एक फोर्ट बनाया, उसको कहा गया फोर्ट सेंट जॉर्ज। सोलह चेन्नई खरीदा, नाम बदला मद्रास, फोर्ट बनाया, मतलब फैक्ट्री है, दीवारें बना देते थे चारों तरफ ऊंची ऊंची, उसी को फोर्ट कहा जाता था। हमारे वाले, हमारे जैसे फोर्ट नहीं, जैसे हमारे कुंभलगढ़ है, चित्तौड़ है, ऐसे वाले फोर्ट नहीं, इनके गोदाम होते थे, उनको फैक्ट्री बोलते थे। फैक्ट्री में कुछ निर्माण नहीं होता था, गोदाम हुआ करते थे। और चारों तरफ ऊंची ऊंची दीवार बनाने का फायदा ये कि गोदाम के नाम पे तुम अंदर कुछ भी करो, गोला बारूद रखो, सेना रखो, सेना को ट्रेनिंग भी दिलानी शुरू कर दो, तो फोर्ट बनाना शुरू कर देते थे। तो फोर्ट बनाया वो कौन सा था? फोर्ट सेंट जॉर्ज, और इसका जो संस्थापक था वो था फ्रांसिस डे।
दो तीन कीवर्ड्स याद ध्यान रखने हैं। सोलह सौ उनचालीस, चेन्नई गांव, मद्रास, फोर्ट सेंट जॉर्ज और फ्रांसिस डे। तो मद्रास तो इनके पास में आ गया सोलह सौ उनचालीस में। अब कुछ साल बाद सोलह सौ इकसठ में ब्रिटेन में ब्याह शादी के ढोल नगाड़े बजे। ब्रिटेन का प्रिंस था चार्ल्स फर्स्ट। चार्ल्स फर्स्ट को प्यार हो गया पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन से। दोनों में ब्याह हो गया, दोनों सगे संबंधी बन गए। सोलह सौ इकसठ में जब ब्याह हुआ, बारात वापस लौट रही थी पुर्तगाल से, तो पुर्तगालियों ने कहा, बोले एक काम करो, डटो रुको, बट इंडिया में अपनी एक जगह है बॉम्बे। मुंबई कहते थे हम, इन्होंने बॉम्बे कर दिया था, बाद में फिर से हमने उसको मुंबई कर दिया उन्नीस सौ पचानवे ईस्वी में। और इसी तरीके से जो चेन्नई था इन्होंने मद्रास किया, बाद में हमने फिर से उन्नीस सौ छियानवे में उसको मद, चेन्नई कर दिया। फिर से हम चेन्नई बोलते हैं, नॉर्थ इंडियन, साउथ वाले, मद्रास वाले वहां पे उसको चेन्नई ही बोलते हैं। वापस विषय पर आओ। सोलह सौ इकसठ में ब्याह शादी के ढोल बजे, सगे संबंधी बन गए ब्रिटेन वाले, पुर्तगाल वाले। ब्रिटेन के राजकुमार चार्ल्स ने पुर्तगाल की राजकुमारी कैथरीन ब्रेंगजा से शादी कर ली। बारात वापस आने लगी, पुर्तगालियों ने कहा, बोले डटो डटो डटो, वो बैठे इंडिया में आपनो बॉम्बे है, एक काम करो बॉम्बे थारो, बॉम्बे दे दिया इनको दहेज में। अब गिफ्ट मान लो जी दहेज मान लो। कब आया इनके पास में? ब्रिटेन के पास में सोलह सौ इकसठ में पुर्तगालियों से ब्रिटेन को मिला, ब्रिटेन के राजकुमार को मिला, दहेज में मिला। East India Company को पता चला, अरे बोले ब्याह होगो की को, बोले अपना राजकुमार को, बोले कहीं करा तो यार ब्याह होगो तो, बोले दहेज में बॉम्बे मिला है। तो बोले बॉम्बे मिला है तो अपन क्या करें? अरे बावड़ा चेन्नई तो आपनो है ही, बॉम्बे भी ले ले, बात कर ले जाके उनसे, साहब बॉम्बे दे दो, अपनी फैक्ट्री वैक्ट्री डाल ले छोटी मोटी। बोले हाँ यार बात तो सही है। ब्रिटेन के राजकुमार से इन्होंने सालाना दस पौंड के किराए पर, कितना? मात्र दस पौंड के किराए पर वो बॉम्बे ले लिया और बॉम्बे में एक फैक्ट्री डाली और वहां का जो संस्थापक था वो था गेराल्ड आंगियार। चेन्नई आ गया इनके पास में, बॉम्बे आ गया। बॉम्बे दहेज में सोलह सौ इकसठ अंग्रेजों को मिला, इनको मिला East India Company को सोलह सौ अड़सठ में, कितने? दस पौंड सालाना के किराए पर। वहां का संस्थापक कौन बॉम्बे का? गेराल्ड आंगियार। चेन्नई हो गया, बॉम्बे हो गया। अब हम तो ये जानते हैं कि तीन इनकी प्रेसिडेंसी हुआ करती थी अंग्रेजों की भारत में। एक तो मद्रास, ये कैसे आया इनके पास बता दिया मैंने आपको। इसके अलावा बॉम्बे, ये कैसे आया बता दिया मैंने आपको। कैलकटा भी इनके पास में हुआ करता था। भाई तीन ही तो थे ना, बंगाल वाला हिस्सा, मद्रास वाला हिस्सा और बॉम्बे वाला हिस्सा। सोलह सौ अठानवे ईस्वी की बात है, फिर से उड़ती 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 खबर आई East India Company के कानों में। बोले तीन गांव बिक रहे हैं बंगाल के, कौन से? कलिकाता, सूतानाती और गोविंदपुर।
कौन से? कलिकाता, सूतानाती और गोविंदपुर। कहां के? बंगाल के। तीन गांव बिक रहे हैं। बोले चलो चलो चलो, जेब में पैसा डालो, और ले जाके पैसे दिए और वो तीन गांव इन्होंने खरीद लिए। उसी कलिकाता को इन्होंने बाद में क्या कर दिया? कैलकटा, जिसको बाद में वापस से 2001 में कोलकाता कर दिया गया। तो अब ये तीनों स्थान इनके पास में आ गए। कोलकाता जो आया, यहां पर इन्होंने एक फोर्ट बनाया, फोर्ट विलियम, और इसका जो संस्थापक था वो था जॉब चारनाक। चारनाथ मत करना, चारनाथ तो अपने ही होते हैं, ये चारनॉक। और फोर्ट कौन सा? Fort William. और यहां का पहला जो गवर्नर बनाया गया था वो था चार्ल्स आयर। क्लियर है? तो तीनों प्रेसिडेंसी हो गई इनके पास में, मद्रास हो गया, बॉम्बे हो गया और कलकत्ता हो गया। और इसके बाद फिर 1717 ईस्वी में तो इनको मैग्ना कार्टा मिल ही गया फर्रुख शियर के द्वारा, जिसकी वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपके साथ में चर्चा कर ली थी। अब अंग्रेज धड़ाधड़ अपना व्यापार बढ़ा रहे हैं, पैसा कमा रहे हैं, खुद की सेना भी रख रहे हैं, बढ़िया अच्छी टेक्नोलॉजी के हथियार भी हैं, अपने सैनिकों को बढ़िया प्रशिक्षण भी दिलवा रहे हैं। इससे पहले थोड़ा सा और ध्यान रखना, इन्होंने बंगाल में ही कुछ क्षेत्र में अपने और फैक्ट्री भी लगाई थी। वापस फ्लैशबैक में आओ, पीछे आओ, बात है सोलह सौ इक्यावन ईस्वी की। सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में बंगाल का जो सूबेदार था वो था सुजा, औरंगजेब का बड़ा भाई, मुगल शासक शाहजहां और उनकी बेगम मुमताज महल का बेटा। शाहजहां और मुमताज महल के जो बेटे थे, सबसे बड़ा दारा शिकोह, सुजा उससे छोटा, फिर औरंगजेब और फिर मुराद। हम जानते हैं बाद में औरंगजेब ने सलटा दिया भाइयों को और बाप को भी उठा के जेल में, जेल में डाल दिया। वहां पर शाहजहां को कितना पानी मिलेगा, कितना खाना मिलेगा, ये औरंगजेब की इच्छा से तय होता था। खैर वापस विषय पर आओ। तो औरंगजेब का भाई था सुजा, सोलह सौ इक्यावन ईस्वी में बंगाल का गवर्नर था। बंगाल मतलब आज वाला बंगाल नहीं, उस समय का बंगाल मतलब पूरा बांग्लादेश, बिहार, उड़ीसा। आज वाला जो बिहार है, उड़ीसा है, बांग्लादेश, इसको बंगाल कहते थे। तो East India Company के कुछ प्रतिनिधि वहां पर भी गए, सुजा से मिले, बोले माई बाप टाबर पाल लिया, मैं भी दे दो थोड़ी सी परमिशन। तो जो अधिकारी था वो था वॉन्टन। वॉन्टन ने वॉन्ट की परमिशन की। सुजा ने कहा ठीक है, टाबर थे भी पालो, टाबर पालो। और वहां पर जो फैक्ट्री लगाई गई थी वो ब्रिजमैन के द्वारा लगाई गई थी हुगली में। क्लियर है इतनी बात? ब्रिजमैन ने फैक्ट्री लगाई थी, हुगली में लगाई थी, और परमिशन किसने ली थी? वॉन्टन ने ली थी। किससे ली थी? सुजा से ली थी। और इसके बाद फिर आगे मैंने आपको बता दिया सोलह सौ अट्ठानवे ईस्वी में, सत्रह सौ सत्रह ईस्वी में जो मैग्ना कार्टा आया। अब अंग्रेज जब आगे बढ़ते जा रहे थे, प्लासी का युद्ध इन्होंने जीता सत्रह सौ सत्तावन में। आगे के वीडियोस में बात करूंगा क्योंकि वो डिटेल्ड विषय है, उस पर बाद में चर्चा करेंगे। बक्सर का युद्ध भी इन्होंने जीता सत्रह सौ चौसठ ईस्वी में। और फिर तो जो भी हैं अब हम ही हैं, अंग्रेजी अंग्रेज हो गए। लेकिन जब ये अपना प्रचार प्रसार कर रहे थे तो फ्रांसीसियों से भी लड़ाई हुई इनकी, पुर्तगालियों से भी इनकी लड़ाई हुई। अब तो पुर्तगाली ससुराल वाले सासरे वाले हो गए थे।
डचों से भी इनकी दिक्कत हो रही थी। तो पहले डच को ले लेते हैं इस वीडियो में, क्यों? क्योंकि डच दूसरे नंबर पर आए थे, तो इसी वीडियो में लगे हाथ डच भी खत्म हो जाएगा। डच लोगों ने जो अपना व्यापार व्यापार फैला लिया था सन सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में, 1759 ईस्वी में एक युद्ध लड़ा गया था, जिसको वेदरा का युद्ध कहा गया या चिंसुरा का युद्ध कहा गया या हुगली का युद्ध कहा गया। उस सत्रह सौ उनसठ ईस्वी के उस युद्ध में अंग्रेजों ने डचों को हराया और लात मारी, धैन लात मार के भेज दिया इंडोनेशिया। इंडोनेशिया में फिर उन्होंने मसालों का व्यापार किया और जैसे हम अंग्रेजों से स्वतंत्र हुए, इंडोनेशिया वाले इन डच लोगों से स्वतंत्र हुए थे। कौन सा युद्ध याद रखेंगे? चिंसुरा, हुगली या वेदरा का युद्ध? रटने की जरूरत नहीं है इनके नामों को। मैप आप देखो, कोलकाता एक नदी निकल रही है, हुगली नदी, ऊपर कोलकाता से 35 किलोमीटर ऊपर एक स्थान है चिंसुरा। तो वहीं उस चिंसुरा के युद्ध में या हुगली के युद्ध में या वेदरा के युद्ध में अंग्रेजों ने इनको पराजित किया था। ध्यान रखना, चिंसुरा में ही डच लोगों का मुख्य केंद्र था भारत में। भारत में और, और भी थे उनके केंद्र, और भी फैक्ट्रीज थी, लेकिन अगर यह पूछा जाए मुख्य केंद्र कौन सा था भारत में डच लोगों का, तो चिंसुरा। चिंसुरा में कब स्थापित किया था? सोलह सौ तिरपन ईस्वी में। और डच आए कौन से नंबर पर थे? दूसरे नंबर पर आए थे। तो थोड़ी सी डच लोगों की भी चर्चा कर लेते हैं। पहला डच व्यापारी जो भारत में आया तो कार्नेलियन दे हस्तमान, शक्तिमान नहीं हस्तमान, कब आया था? पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में। कैसे याद रखें, कैसे लिंक रखें? पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले पुर्तगाली आए थे, पुर्तगाली यात्री आया था वास्को डी गामा, चौदह सौ अठानवे ईस्वी में आया था। उसके लगभग सौ साल बाद, सौ साल जोड़ दो, सौ साल जोड़ोगे तो पंद्रह सौ अठानवे आएगा, तो दो साल कम कर दो इसमें, तो पंद्रह सौ छियानवे ईस्वी में पहला डच व्यापारी जो भारत में आया था, कार्नेलियन दे हस्तमान भारत में आया था। अब गौर करना, डच लोगों ने भी एक कंपनी बनाई थी, वो भी East India Company उसको कहते थे। इन्होंने बनाई थी सोलह सौ दो ईस्वी में, और वीडियो में मैंने आपको बताया कि अंग्रेजों ने जो बनाई थी वो सोलह सौ ईस्वी में बनाई थी, इकतीस दिसंबर सोलह सौ ईस्वी में। तो अंग्रेजों ने पहले बनाई, लेकिन डच के बाद में आए। डच ने बाद में बनाई लेकिन अंग्रेजों से पहले आए। क्लियर है इतनी बात? सोलह सौ दो में बनाई डच लोगों ने, East India Company इन्होंने बनाई, और अपनी पहली फैक्ट्री इन्होंने भारत में जो डाली थी वो डाली थी मसूलीपट्टनम में। मसूलीपट्टनम के बारे में मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बताया, आंध्र प्रदेश में, या मछलीपट्टनम, कलमकारी कला मूलतः ईरान की, कृष्णा जिले के अंतर्गत आता है, सोलह सौ पांच में स्थापित की थी। डच लोगों ने कुछ और फैक्ट्रीज भी लगाई थी, जैसे मसूलीपट्टनम में तो सोलह सौ पांच ईस्वी में लगाई, पुलीकट में भी लगाई थी। पुलीकट वैसे एक झील है, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दोनों की बॉर्डर पर आती है, लेकिन इन्होंने पुलीकट में जो फैक्ट्री लगाई थी सोलह सौ दस ईस्वी में, वो आंध्र प्रदेश की तरफ लगाई थी। सूरत में भी लगाई थी सोलह सौ सोलह ईस्वी में लगाई थी। सूरत के बाद अगली फैक्ट्री लगाई थी विमलीपट्टनम या बिमलीपट्टनम जिसको कहा जाता है, सोलह सौ इकतालीस में। मैं एक छोटी सी ट्रिक बता देता हूं, उससे आपको ध्यान रह जाएगा। एक ट्रिक ध्यान रखनी है, मैप्स, मैप होता है ना नक्शा, मैप्स, बीका, बी आई के ए बीका, किसको बेचा आपने? China, C H I N A, China को। अब इसमें शुरुआती जो मैंने बड़ा अक्षर लिखा हुआ है उस बड़े अक्षर को आपको पकड़ना है। उस बड़े अक्षर के आगे जो छोटे अक्षर हैं वो उस बड़े अक्षर के ही सम्मिलित रूप हैं। पहला क्या लिखा? मैप्स। एम का मतलब हो गया मछलीपट्टनम या मसूलीपट्टनम 1605 में। फिर पी को आपको पकड़ना है, पी बड़ा है तो पी का मतलब हो गया आपका पुलीकट 1610 में। एस का मतलब सूरत 1616 ईस्वी में। बी का, तो बी को आपको पकड़ना है बिमलीपट्टनम या जिसको विमलीपट्टनम भी कहा जाता है, यहां पर बना, लगाई थी 1641 ईस्वी में। और कौन कौन से ये राज्यों में है मैं स्क्रीन पर उनके साथ में लिख दूंगा। जैसे विमलीपट्टनम जो है ये आपका आंध्र प्रदेश में ही है। फिर का मतलब कराईकल, यहां लगाई थी 1645 ईस्वी में। तो मैप्स बीका चाइना को, सी एच आई चाइना वाला हो गया चिंसुरा सोलह सौ तिरपन ईस्वी में। फिर ना का मतलब एन का मतलब हो गया नागपट्टनम सोलह सौ अट्ठावन ईस्वी में, यह तमिलनाडु में आता है। और को का मतलब हो गया कोचीन सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में। लेकिन आपको ध्यान रखना है पहली फैक्ट्री और सबसे मुख्य फैक्ट्री। और फिर बाद में डच लोगों को सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में अंग्रेजों ने वेदरा, हुगली या चिंसुरा के युद्ध में हराया और लात मारी और इंडोनेशिया भेज दिया। इस वीडियो में इतना ही, बाकी फिर नेक्स्ट और हम बात करेंगे, फ्रांसीसियों की बात करनी है और डेनिश की बात करनी है, स्वीडिश की बात करनी है आगे के वीडियोस में। Thank you, जय हिंद।